जय माई की, जय श्री राम, जय श्री श्याम, नमो आदेश, जय श्री महाकाल। बच्चों, आज जो मैं मुख्य रूप से आप सभी के सामने यह वीडियो लेके आया हूँ, इसमें काफ़ी बच्चों के प्रश्न होते थे, वो धाम पर आके भी पूछते थे। मैं लाइव रोज़ रात को 10 बजे यूट्यूब चैनल पे आता हूँ, वहाँ भी पूछते थे, पूछते हैं, पूछते थे और पूछते भी है <laughs> डेली बेसिस पे। तो मैं उसके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ। हम कैसे पता करें कि महामाई कालका हमारे साथ चली हुई है, यह मैं कुछ आपको संकेत बताऊंगा जिससे आपको पता चल जाएगा कि महामाई कालका आपके साथ चली हुई है। वैसे तो सर्वव्यापी है, सब जगह है, परंतु जो साधक है उस साधक के मन में यही रहता है कि माँ मेरे साथ है या नहीं, माँ मेरी भक्ति को स्वीकार कर रही है या नहीं कर रही है। तो उस विषय में आज हम चर्चा करेंगे और आपको बताएंगे कि महामाई कालका की शक्ति क्या आपके साथ है, ये मुख्य संकेतों के बारे में। सबसे पहले जब भी हम कोई साधना करते हैं, कोई भी कर्म करते हैं, तो हमें स्वप्न के माध्यम से माँ हमें दिखाती है। कोई बाल्यावस्था में कोई कन्या हमें दिख जाए, एक कन्या, दो कन्या, तीन कन्या हमें दिख जाती है स्वप्न के माध्यम से, तो इसका मतलब है कि महामाया हमारे साथ है, माँ कालका की शक्ति हमारे साथ है। अगर हमें बूढ़ी औरत दिख रही है, अगर हमें बूढ़ी औरत दिख रही है तो इसका मतलब भी ये है कि महामाई ही हमारे साथ है, कोई नकारात्मक ऊर्जा हमारे साथ नहीं है। तीसरा कर्म ये होता है, जब हम किसी धाम से जुड़ जाते हैं कि कहीं से हम गुरु नाम ले लेते हैं और उन गुरु के हमें बार बार दर्शन होते हैं, बार बार दर्शन होते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हमें महारानी दर्शन दे रही है और महारानी हमारे साथ चली हुई है। क्योंकि जब हम गुरु नाम लेते हैं, गुरु धाम से जुड़ते हैं, तो हम माँ भगवती, माँ भगवती के नाम से ही हम जुड़ते हैं, ठीक है ना, और तभी हमें गुरु की प्राप्ति होती है। तो गुरु के बार बार दर्शन होना भी आपको महामाई संकेत दे रही है कि वह आपके साथ है। दूसरे, जब आपको लगे कि महारानी की ऊर्जा आपके शरीर पर आने वाली होती है, तो आपके ना आव भाव बदलने प्रारंभ हो जाएंगे, बदलने प्रारंभ हो जाएंगे। क्योंकि माँ भगवती का जब वेग बढ़ेगा, माता की जब ऊर्जा बढ़ेगी, तो आपकी जो एक्टिविटीज़ है ना वो थोड़ी सी चेंज होना प्रारंभ हो जाएगी, आपके भाव बदलने प्रारंभ हो जाएंगे, आपको गुस्सा आएगा, छोटी छोटी बात पर आपको गुस्सा आना प्रारंभ हो जाएगा, आपको चिड़चिड़ापन होगा बच्चों, ठीक है, आपको उबासिया उबकाई आना प्रारंभ हो जाएगी, आपको मेहंदी लगाने का मन करेगा, ठीक है ना, मेहंदी लगाने का मन करेगा आपको महारानी की, और माँ का आलता लगाने का आपको मन करेगा, जो माँ को अति प्रिय है बच्चे, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि महामाया की शक्ति आपके साथ चली हुई है बच्चे। ये संकेत जो मैं आपको बता रहा हूँ, मैं इस वजह से बता रहा हूँ ताकि सब बच्चे जान पाए कि उनके साथ महामाई की शक्ति है या नहीं, ठीक है। लेकिन जो सबसे मेन टॉपिक होता है जो माँ कालका के साधक हो, तो उनको ना क्रोध आता है, कभी भी आप नोटिस करना, जब भी आप माँ कालका की साधना उठाएंगे या माँ से अति प्रेम करेंगे, आपके रोंगटे शुरू खड़े होने शुरू हो जाएंगे, आपको आंसू आना शुरू हो जाएगा, माँ के प्रति आपका आकर्षण बढ़ता चला जाएगा। लेकिन उस साधक के अंदर जो सबसे मेन पॉइंट होता है वो है उसके अंदर ना क्रोध बढ़ जाएगा, क्रोध बढ़ जाएगा, वह झूठ को नहीं सहन कर पाएगा, ठीक है ना। कोई गलत बोलेगा उसको नहीं सहन पाएगा, कोई उसके उसको कोई लाउड बोलेगा वो नहीं सहन पर कर पाएगा। इसका मतलब यह है कि आपने माँ भगवती के कर्म में प्रथम चरण प्रथम चरण आपने पार कर दिया है, तब भगवती का दूसरा चरण प्रारंभ हो जाता है। तो ये आओ भाव हमें बताते हैं कि महामाई कालका हमारे साथ चली हुई है। बच्चों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को फॉलो करें, इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करें। सारे सब जगह ही MAA KALI GORAKHNATH CHOWKI के नाम से हैं। तो ऐसे ही ज्ञानवर्धक अगर मैं वीडियो आपको पसंद आए तो मैं ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो आपके सामने प्रस्तुत करता रहूँगा। नमो आदेश, जय श्री महाकाल।